लो दोस्तों स्वागेत आप सबीगे का फिर एक नई वीडियो में और आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने पिक्सलफ अपलीकेशन में न्यूफंट कैसे एड़ कर सकते हैं और साथी साथ हम आपको भी बताएंगे कि आप new font कहां से डाउलोड कर सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है अगर आप अभी तक वीडियो को लाइक ने कियें तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिछ सके तो चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं तो दोस्तो निव फॉंट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हम ब्राजर ओपेन करेंगे तो चलिए हम अपने क्रोम ब्राजर को ओपेन कर लेते हैं इसके बाद हम सर्चिंग बाक्स में टाइप करेंगे dafont.com इसके बाद हम इसको सर्च कर लेंगे तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि हमारा website ओपेन हो चुका यहाँ पर आपको बहुत सारे फॉंट देखने को मिलेगा जो भी फॉंट आप डाउनलोड करना चाहते हैं simply डाउनलोड बटन पर क्लिक कर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं उपर की साइड आप देखेंगे तो आपको फूल्डर भी देखने को मिलेगा जिसकी मदल से आप बहुती बैतरिन तरीके का fount यहां से डाwnलोड कर सकते हैं आपको यहां पर बहुत सारे font देखने को मिलेगा तो चली हमें एक डाwnलोड करके देख लेते हैं जैसे इस font को हमें download करना है इसके ठीक सामने एक download बटन मिलेगा simply हम इस पे click करेंगे हमारा font download हो जाएगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा font download हो चुका इसके बाद हम back जाएंगे और अपने file manager application को हम open करेंगे तो चली हम इसको open कर लेते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम अपने file manager को open कर चुके इसके बाद हम download folder में जाएंगे और यहाँ पर हम देखेंगे कि जो font हम download किये हैं वो font कहाँ पे है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो font हम download किये हैं वो यहाँ पे है और यह zip file में है इसको pixel app में add करने के लिए सबसे पले हम इसको estate करना होगा इसको estate करने के लिए simply हम इसको click करेंगे और यहाँ पे एक option आएगा estate here simply हम इसको click करेंगे और अपने file को estate कर लेंगे इसके बाद हम pixel app application को open करेंगे तो चलिए हम इसको open कर लेते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा pixel app application open हो चुका, इसके बाद हम new text को select करेंगे, फिर हम यहाँ पर click करेंगे और इसको इस तरह से खिसकाएंगे, और यहाँ पर एक option आएगा, ab font, simply हम इस पर click करेंगे, और my font पर click करेंगे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम पहल स लें इसको select करेंगे और add select पर click कर लेंगे हमारा font 8 हो जाएगा, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा font 8 हो चुका, अगर इसके यूज करना है, simply हम इस पर click करेंगे, और Ok पर click कर लेंगे, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है, अगर वेडियो अच्छ लगा तो व